आज आपकी खास मुलकात करवाते हैं आक्टर दरपन शिवास्तव से जिन्होंने नवभारत टाइम्स ऑनलाइन से खास बात की है दरपन शिवास्तव ने हमारे साथ एक्स्क्लूजिव बातचीत में अपने क्यारेक्टर के बारे में डीटेल में बात की है उन्होंने कहा है कि वो टीवी के सबसे खूंखार खलनाइक हैं और खलनाइक बनने के बाद उन्होंने बहुत कुछ सीखा है आईए देखते हैं दरपंशिवास्तब ने और क्या कुछ कहा है सबसे पहले तो सर आपको तीन दशक से ज्यादा समय हो गया आप फिल्म इंडसी टीवी इंडसी से जुड़े हुए हैं पचीस साल से ज्यादा आप सिर्फ अभिने अभिने कर रहे हैं इतनी खूंखारियत और खलनायकियत कहां से लाते हैं कैसे लाते हैं कैमरे को कैसे आप य मैं शोचता हूं कि वह आदा काम कर देती है दूसरी बात क्या है कि जब भी कोई किरदार में लिभाता हूं तो बहुत बड़ा सपोर्ट होता है उसकी क्रिएटिव टीम का जैसे अभी मैं हरोड की बात करना चाहर हूं यह ऐसा हो सकता है वह बहुत सपोर्ट करता है तूसरी बात फिर आफी सालों से मैं काम कर रहा हूं तो जब किरदार काफी निफाली है तो वह भी आसान हो जाता है तो कि आप एक निरंटा प्रक्रिया में बने हुए है अब लगातार उस चीज को देख रहे हैं लगातार आप करना शुरू किया जिसने से और जिसने से व अन्रस एक आवाज आई कि इसको मैं इससे प्ले करूँ देखा ही होगा और अब जो है बाइस दिसंबर आठ बजे तोम आर्से सप्रवार एंटी वर येशु जब आएगा तब आप लिखेगा मैं बड़ी शिदत से काम किया अप्रिशेट करते हैं और मैं चाहूँगा कि बना रहे प्यार इतने सालों से बना हुआ आगे भी बना रहे आगे भी देखता हूं क्या कर सकता हूं मैं आप तीनों के जीवन में किरदार से या इस कहानी से क्या कुछ असल जिन्दी में आ गया है जो जीवन पर साथ हां तीनों से सर पहले आप जवाब दीजे मैं जवाब देता हूं देखिए मैं राओ जिससे पापी था अत्याचारी था उसको मज़ा आता था कि अपने प्रजाप पर अत्याचार करें यह उसका एक तरसे नकारात्मक तो यह पहनी था लेकिन अगर मैं इस हैराओ को जब क कि अस ते दुरान अहां मैं कि अजिए में एसके ज़गा हैं का इसा सब्सक्रावD करता होगा गा कैसे विः राजा होगा और कैसे ओसके ऐर शीव ज़गी चबती ओंगी तो पिसक informações जदी आए अगई मैं अपने आप को अपने गहर से प्रतख कर लिया तो कि मुझे लग्ता कि मुझे लग्ता कोई जादा टाइम देना इस चरीक्टर की लिए मैं उसके साथ में लेके चलूँ है